हेलो एवरीबन नमस्ते आज की इस रीडिंग को आप अपने हस्बेंट वाइफ लवर याब लविट की और से देखें दोनों में जो डिफरेंस है आप चाहते हैं रीकंसिलेशन हो सके रीयूनियन हो सके सबसे पहले एंजल से पूझते हैं कि कैया अनकी किस्मत में हैं वाज स्वावर को लाव आनकी किस्मते हैं और यह क्वाश्टन आपका है एंजल से helpful people you are ready, take action किस्मत में तो आप हैं लेकिन इसके लिए आपको कुछ helpful people का support लेना पड़ सकता है otherwise कुछ difference चल रहा है तो जल्दी ही कुछ helpful people आपको मिलेंगे और आप अपने परसन की किस्मत में हैं now you please concentrate on your partner let's see कि क्या situations अभी चल रही हैं and कब तक improvement आ सकता है concentrate करें अपने partner पर आपके husband, wife, lover, beloved, think of them seven of coins है bottom of the deck में किसी तरह का plan तो कर रहे हैं एंग्जाइटी में है बहुत ज्यादा एंग्जाइटी में है इस परसन को actually आपसे distract किया गया है यह परसन आपसे बहुत attracted है बट third party situation की वजह से इस परसन को आपसे तूर किया गया है recent past है nine of events, society के कुछ people से यह अब घिर चुके हैं आपसे जो दूरिया है उसके against कोई action लेना चाहते हैं जो भी difference आपसे बना हुआ है उसके against कोई decision लेना चाहते हैं और जल्दी ही positive action भी लेगे आपके साथ already married है otherwise कहीं और married है और आपके बारे में सोच रहे हैं आपके बिना disappointed है, sadness है खोना नहीं चाहते हैं आपको तो इसके लिए जल्द से जल्द कोई action लेंगे happy family भी है आपको so action यही होगा कि यह person आपके साथ happy family में रहेंगे इस person को emotional black man dominant किसी भी तरह से किया गया है और इनका attention आपपर सिख खटाया गया है आपसे जो difference है वो इस person के mind में है और यह कुछ plan भी कर रहे हैं आपको लेकर planning यहाँ पर दिखाई दे रही है ग्लॉब है आपने and उसी को लेकर कि कुछ action लेना चाहते हैं ace of sorts हैं तो positive action ही दिखाई दे रहा है but इस में if you are married अगर आप married हैं तो आपको careful रहना है इस person से आप already married हैं तो आपको careful रहना है if you are single तो फिर यह person आपसे जुणना चाहते हैं let's qualify high priestess क्या बताना चाहती है walking away goddess of the moon so if you are already married तो थोड़ा careful आपको रहना है अगर किसी तरह का action आपके person immediately लेते हैं because ये action आप दोगों के बीच difference को और बढ़ा सकता है goddess of the moon बताती है यहाँ पर भी the high priestess moon को ही express करती है person आपसे married है but कुछ feelings, emotions, intentions अभी छुपे हुए है so you have to be careful और अगर कहीं और married है ये person तो surely आपकी वाद बढ़ना चाहते है strong warning किसी तरह का जो action अभी होने वाला है आपके person की और से ये कुछ anxiety आपकी बढ़ा सकता है so आपको careful रहना है as a final outcome the temple बात है जो की बता रहा है everything will be fine so immediate future में ही one week से one month के within अगर आपको लगता है आपके partner किसी तरह का wrong decision ले रहे हैं तो इसे आप smartly deal करें pray करें और अगर ये decision आपके favor में ही है then there is nothing to worry about but यहां पर आपकी marital life में high priestess as a situation आई हैं तो कुछ conflict हो सकता है now it depends upon you कि ये जो action आपके person का होने वाला है इससे आप कैसे deal करते हैं smartly deal करते हैं तो things will be fine future आपका safe रहेगा all right आपके person की किस्मत में जो है Taurus, Virgo, Capricorn Cancer, Scorpio, Pisces Aries, Leo, Sagittarius sign हो सकते हैं आपके person की किस्मत में जो person है number two one four related हो सकता है उनसे name initials आपके person की किस्मत में जो है उनके B, K, R D, M, T A, I, J, Q, Y हो सकने हैं let's see one angel's guidance for you in this case a year from now reconsider perfect timing already अगर long time period हो चुका है तो आपको within a month कोई action आपके person से delay gap one week से one month के अंदर so as I told you आप reading को ध्यान से देखे eco sound की वजहां से मैं कम भी बोल रहा हूँ so thank you so much take care